दोस्तों आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ अपने चैनल में। आज मेरे पास Verizon का Galaxy Note 3 है जिसका मॉडल है N900V and today I will show how to flash the Android version 11 on the Galaxy Note 3. Just uh, look at this custom and the bootloader is already unlocked, which means that कि मेरे सेट का जो bootloader है मैंने अनलॉक किया हुआ है और मैं इसके ऊपर Android version 11 flash करूंगा। तो अगर आप नए हैं मेरे चैनल पे, सब्सक्राइब नहीं किया हो तो देर किस बात की, सब्सक्राइब कर दीजिएगा। नोटिफिकेशन जो बेल आइकन की है वो भी टर्न ऑन कर दीजिएगा। वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा और साथ साथ में वीडियो को शेयर भी करते रहिएगा। बहुत शुक्रिया। तो दोस्तों मेरे पास जो मोबाइल है वो Galaxy Note 3 है। सेटिंग्स में जाके आपको एक नज़र दिखाता चलूँ। काफ़ी पुराना मोबाइल है, बैक लाइक इन 2013 में ये लॉन्च हुआ था। अच्छा जी, अब यहाँ जो मैं आपको अपने इस मोबाइल फ़ोन का अबाउट डिवाइस दिखाता चलूँ तो ये एंड्रॉयड वर्जन 5 पर मौजूद है और इस पे जो रोम मैंने फ्लैश की है वो कस्टम रोम है जिसका मॉडल नंबर आपको दिखाई दे रहा होगा N9005। लेकिन अगर आप 20 बैंड पे देखें इस पे आपको दिखाई देगा N900V, which means that this set is not N9005, this one is the Verizon variant having N900V model number. So today we'll show how to flash Android version 11, the stable ROM on Galaxy Note 3. दोस्तों सबसे पहले मैं आपको ये बात बता दूं कि इसका bootloader अनलॉक करना पड़ेगा मेरा Verizon Galaxy Note 3 का। अगर आपको नहीं पता कि कैसे bootloader अनलॉक होता है तो मैं वीडियो की डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, तो और मेरी वीडियो है जिसमें आप देख पाएंगे कि Verizon के Note 3 का bootloader अनलॉक करने के बाद हम कस्टम रिकवरी फ्लैश कर सकते हैं और आ, इस सेट को हम अपडेट कर सकते हैं एंड्रॉयड वर्जन 11 की तरफ। आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले अपने मोबाइल फ़ोन का डेटा सेव कर लीजिएगा। गैलरी में जितना भी आपका डेटा हो सेव करें, क्योंकि ये फॉर्मेट कर देगा सब कुछ। इसके अलावा बैटरी चेक कर लीजिएगा। अच्छी बैटरी क्वालिटी बैटरी आपके पास हो तो 50 टू 60% का चार्ज होना ज़रूरी है, वरना मैंने सेट को 100% चार्ज कर दिया था। इसके अलावा अगर आपने सेटिंग्स में जाके lock screen password लगाया हो तो इसे रिमूव ज़रूर कर दीजिएगा, और गूगल अकाउंट या Samsung account आप यूज़ कर रहे हो तो सिंक करके रिमूव कर दीजिएगा। ठीक है जी, जो बढ़ते हैं आगे जी, सेट को पावर ऑफ कर दीजिएगा। अब बढ़ेंगे ज़रा कंप्यूटर की जानिब, दिखाता चलूँ कि हमें क्या डाउनलोड करना होगा। एक नया फोल्डर बनाएं और उस नए फोल्डर में मेरे दिए गए वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जो लिंक्स मौजूद है वहाँ से डाउनलोड करें। यह है lineage 18.1 having Android version 11, जो कि टी मोबाइल पे भी फ्लैश होगा। जो N900T है Galaxy Note 3 उस पर भी आप फ्लैश कर सकते हैं। कैनेडियन Galaxy Note 3 पर भी फ्लैश कर सकते हैं जो I think N900W के मॉडल नंबर है, और इसके अलावा Galaxy Note 3 N900V जो Verizon है इस पर भी फ्लैश कर सकते हैं। ये रिकवरी है, जो कि मैंने इसको कन्वर्ट कर दिया है टार फॉर्मेट में और हम ऑडिन के थ्रू इसको फ्लैश करेंगे। ऑडिन डाउनलोड करना पड़ेगा और ये गूगल एप्लीकेशंस है जो आपको डाउनलोड करनी होगी। और सबसे पहले सबसे पहले जो काम कीजिएगा, अगर आपने कंप्यूटर में Samsung USB driver install ना किया हो तो इस पर डबल क्लिक करके इसे इंस्टॉल कर लीजिएगा, ताकि मोबाइल फ़ोन जब आप कनेक्ट करें कंप्यूटर के साथ तो ऑटोमेटिकली ड्राइवर्स इंस्टॉल हो जाए। डेटा केबल की ज़रूरत पड़ेगी जो कि पुरानी वाली है यूएसबी 2.0। और अब जो है शुरुआत करते हैं। सबसे पहले ऑडिन 3.13.1 को एक्सट्रैक्ट कीजिएगा इसी फोल्डर में रहते हुए, और जब ये एक्सट्रैक्ट हो जाए तो एक्सट्रैक्टेड फोल्डर को ओपन करें और यहाँ पर ऑडिन आपको नज़र आएगा। इस पर डबल क्लिक करके ओपन करेंगे तो ऑडिन जो है वो ओपन हो जाएगा। आपसे एक अगले विंडो पे ये आपसे पूछेगा मेक श्योर वगैरह वगैरह, ओके पे क्लिक करें, ऑडिन जो है वो ओपन हो जाएगा। और अब आपने ऑडिन जब ओपन हो जाए एपी पे क्लिक कीजिएगा और उस फोल्डर में जाइएगा जिस फोल्डर में आपने तमाम फाइल्स डाउनलोड की थी। जब उस फोल्डर में जाएंगे तो यहाँ पर आपको लाइन एज कस्टम रिकवरी नज़र आएगी, जिसके आगे H L T E M O या आई मीन टू से के टी मोबाइल Verizon वगैरह, और आगे इसका एक्सटेंशन है टार। इस पर क्लिक करके ओपन पे क्लिक कीजिएगा तो ऑडिन जो है वो इसे बूट कर लेगा। अब आइएगा मोबाइल फ़ोन की जानिब। मोबाइल फ़ोन का पावर ऑफ होना ज़रूरी है। अब हम मोबाइल फ़ोन को बूट करेंगे ऑडिन मोड में, आई मीन टू से कि डाउनलोड मोड में, जिसके लिए सबसे पहले वॉल्यूम डाउन की ये प्रेस करके रखिएगा, फिर होम की और पावर की, ये तीन बटन्स की कॉम्बिनेशन है जो आपको प्रेस करके रखनी होगी। वॉल्यूम डाउन की, पावर की, होम की एंड पावर की। थोड़ी देर बाद सेट के जो है वार्निंग स्क्रीन आएगी, तीनों की जो है फॉर इमीडिएटली छोड़ दीजिएगा और वॉल्यूम अप की एक बार प्रेस करेंगे तो ये कंटिन्यू हो जाएगा, डाउनलोड मोड में आ जाएगा। एक नज़र आपको अपने सेट का मॉडल दिखाता चलूँ, देखिएगा N nine double zero V, which means that कि ये Verizon वाला सेट है और रीएक्टिवेशन लॉक जो है वो ऑफ है, और ऑफ होना ज़रूरी है वरना कस्टम रिकवरी फ्लैश नहीं होगी। अच्छा दोस्तों, जब ये कस्ट-, डाउनलोड मोड में सेट बूट हो जाए तो केबल कनेक्ट कीजिएगा अपने मोबाइल फ़ोन के साथ, और केबल का अगला हिस्सा कंप्यूटर से कनेक्ट होना ज़रूरी है। आपने केबल कनेक्ट की, विंडोज़ आपको साउंड देगा कि आपने सेट कनेक्ट कर दिया है, और ऑडिन आपको शो करेगा com zero, com five etcetera edit, set add हो गया है। अब आइएगा ऑप्शंस के ऊपर, यहाँ पर यहाँ पर आकर आप ऑटो रिबूट को अनटिक कीजिएगा। इसे अनटिक करना बहुत ज़रूरी है, must untick auto reboot, come back to lock, और फिर आप यहाँ पर स्टार्ट पे क्लिक कर दीजिएगा। रिकवरी की फ्लैशिंग शुरू होगी, देखते रहिएगा। And recovery got flashed, succeeded one and pass message, which means that recovery got flash successfully. अब आपने यहाँ पर रीसेट पे क्लिक कर देना है और ऑडिन को एग्जिट कर देना है, ठीक है जी। और, आ, इसी मेन डाउनलोड फोल्डर में आ जाएगा वापस। अब कंप्यूटर, सॉरी मोबाइल फ़ोन की जानिब आइएगा।
सबसे पहले आप डिस्कनेक्ट करें मोबाइल मोबाइल फ़ोन से केबल को, और अब मोबाइल फ़ोन को हम बूट करेंगे रिकवरी में। सबसे पहले आप बैक कवर इसका रिमूव कीजिएगा। Remove the back cover first. Set is uh, booted into uh, download mode. Still it is booted into download mode. Remove the battery first. तो सेट जो है वो पावर ऑफ हो जाएगा। Then reinsert the battery once again. You can आपने पैनल जो है बंद कर देना है। अब सेट जो है वो पावर ऑफ हो चुका है। अब हम सेट को बूट करेंगे लाइन एज रिकवरी में, जिसके लिए सबसे पहले वॉल्यूम अप की, then home key and then power key. Volume up key, home key and then power key. Hold it press. Set थोड़ी देर में जो है आएगा और आपको ऊपर नजर आएगा कि recovery booting. Then immediately release all the three keys. Set soon will boot into LineAge recovery. Just wait for it. And finally we got the LineAge recovery. I hope my camera catch it. Yes, this is the LineAge recovery. Now first thing you have to do, सबसे पहले जो काम करेंगे, फैक्ट्री रीसेट आपको यहाँ दिखाई देगा, इस पे क्लिक या टैप कीजिएगा and then format data factory reset सब जो कि ऑलरेडी सेलेक्टेड है, इस पे टैप कीजिएगा एंड then format data पे टैप करेंगे, फॉर्मेटिंग शुरू हो जाएगी। Let it finish first, it's got completed. अब आप एरो पे टैप करके बैक कीजिएगा। जब ये हो जाए डेटा फैक्ट्री रीसेट तो कंप्यूटर की तरफ आइएगा। अच्छा दोस्तों, मैं आपको एक बात तो बताना भूल गया कि प्लेटफॉर्म टूल्स भी आपको डाउनलोड करना होगा। लिंक मौजूद है वीडियो की डिस्क्रिप्शन में, इसे भी डाउनलोड कीजिएगा। जब ये डाउनलोड हो जाए तो इसे एक्सट्रैक्ट कीजिएगा इसी फोल्डर में रहते हुए, और जब एक्सट्रैक्ट हो जाए तो इस पर डबल क्लिक करके ओपन करेंगे तो आपको ये तमाम फाइल्स नज़र आएगी। एक और फोल्डर होगा, ओपन कीजिएगा, ये तमाम फाइल्स नज़र आएगी। अब यहाँ पर जो फाइल मिसिंग है वो है C M D. C M D के लिए आप यहाँ आइएगा सर्च पे, इस पर क्लिक कीजिएगा और सर्च बार पे टाइप कीजिएगा सी एम डी। यहाँ आपको कमांड प्रॉम्प्ट दिखाई देगा। यहाँ पर आइएगा और ओपन फाइल लोकेशन पे क्लिक कीजिएगा तो बैकग्राउंड पे एक और जो है एक्सप्लोर खुलेगा, एक और विंडो खुलेगा जिसमें कमांड प्रॉम्प्ट आपको नज़र आएगा, लेकिन ये शॉर्टकट है। इस पे दोबारा राइट क्लिक करके ओपन फाइल लोकेशन पे लेफ्ट क्लिक कर दीजिएगा और आपके बार जो विंडो ओपन होगा वहाँ आपको यहाँ पर नीचे आइएगा तो सी एम डी फाइल नज़र आएगी। इस पे राइट क्लिक करें और इसे यहाँ से कॉपी कीजिएगा। अब इस विंडो से हमारा काम ख़त्म, मैं इसे टर्न क्लोज़ कर दूंगा और जो हमारा एक्सट्रैक्टेड प्लेटफॉर्म टूल्स वाला फोल्डर है वहाँ मैं सी एम डी वाली फ़ाइल को पेस्ट कर दूंगा। चलिए जी, फाइल कॉपी हो गई है। अब बैक कीजिएगा, डाउनलोडेड फोल्डर में आइएगा और यहाँ से आपने जो रोम फाइल है वो कॉपी करनी है और गूगल एप्लीकेशन फाइल को कॉपी करनी है। इन दो फाइल्स को यहाँ कॉपी करनी है। याद रखिएगा कि रिकवरी फाइल को नहीं कॉपी करना, इन दो फाइल्स को यहाँ से कॉपी करना है।
और एक्सट्रैक्टेड प्लेटफॉर्म टूल्स वाले फोल्डर को डबल क्लिक करके ओपन करें। एक और फोल्डर होगा, ओपन करें और वो दो फाइल्स यहाँ पर पेस्ट कर दीजिएगा। जब ये दो फाइल्स कॉपी हो जाए तो सबसे पहले जो लाइनेज वाली रोम फाइल है इस पर क्लिक करें, F2 प्रेस करें और इसे रीनेम करें from lineage to R O M, that's all, enter कर दीजिएगा। जब ये रीनेम हो जाए तो गूगल एप्लीकेशन पे क्लिक कीजिएगा, जो गूगल ऐप्स वाली फाइल है, F2 प्रेस कीजिएगा और जी ए डबल पी एस इसको रीनेम कर दीजिएगा, G A double P S enter कीजिएगा तो ये दोनों फाइल रीनेम हो जाएगी। अब आप सी एम डी है, जो C M D E X C वाली फाइल है, राइट क्लिक कीजिएगा और रन एज एडमिनिस्ट्रेटर पे लेफ्ट क्लिक कीजिएगा। कमांड विंडो जो है वो ओपन हो जाएगा आपके स्क्रीन के सामने। अब आप केबल कनेक्ट कीजिएगा दोबारा अपने मोबाइल फ़ोन से। एक बार बटन प्रेस करें होम की तो सेट ऑन हो जाएगा और केबल जो है वो इसका अगला हिस्सा कनेक्टेड होना चाहिए कंप्यूटर से। आपने केबल कनेक्ट की मोबाइल फ़ोन से और विंडोज़ आपको साउंड देगा कि something is connected with Windows. Now come on the mobile phone screen, tap on apply update, then again tap on apply from ADB. तो ये सेट बूट हो जाएगा ADB side load mode में, ठीक है जी। अब कमांड विंडो की तरफ आइएगा और कमांड टाइप करें ADB space DEVICES devices, enter करें तो सेट आपका प्रॉपरली कनेक्टेड होगा। अगर आपको ये नंबर साइन नज़र आ जाए और सेट मेरा बूटेड है साइड लोड मोड में, which means that the set is properly connected. Now it is time to flash the ROM. So type the command that is ADB space side load space rom.zip, enter कर दीजिएगा तो रोम की फ्लैशिंग शुरू होगी, जो ट्रांसफरिंग भी साथ साथ में हो रही है और फ्लैशिंग भी शुरू हो जाएगी। Now wait for it, let the flashing complete, then we will continue. Finally flashing got completed. If you can see that, uh, 47%, yes, the ADB side load mode always be finish on 47% and, uh, no error. अब आइएगा दोबारा मोबाइल फ़ोन की जानिब and tap here to go back to the main screen and reboot system now. अब आप वेट कीजिएगा, सेट एक बार बूट हो जाए फिर गूगल एप्लीकेशन बाकी है। आप केबल कनेक्टेड हैं, कनेक्टेड रहने दीजिएगा, परेशानी की कोई बात नहीं है। Finally, Lineage ROM is started booting. Lineage welcome screen finally came on the mobile phone. Complete the setup screen now.
चलें जी, ये, अ, LineAge जो है वो फाइनली बूट हो गया है और ROM हमारे पास अपडेट हो गया है जो कि Android 5 था। अब मैं ज़रा सेटिंग्स में जाके आपको एक नज़र दिखाता चलूँ अबाउट फ़ोन में। So you can see that the model is N900V, V for Verizon, and Android version 11. So we got the Android version 11 on Galaxy Note 3, the Verizon device. Now it is time to flash the Google application. First of all, uh, disconnect the cable first from the mobile phone and then tap the power key, let the set to get power off, and, uh, वापस आइएगा कंप्यूटर स्क्रीन के जानिब और डेफिनेटली जो कमांड विंडो होगा वो फ़िलहाल ओपन ही होगा क्योंकि मैंने क्लोज नहीं किया था। अब सेट को दोबारा बूट करेंगे LineAge कस्टम रिकवरी में, जिसके लिए वॉल्यूम अप की, होम की और पावर की प्रेस करके रखिएगा। थोड़ी देर बाद रिकवरी बूटिंग आएगी तो immediately release all the keys. You can see that recovery booting. Wait for it, let the set boot into recovery, then we will continue. The LineAge recovery got booted. अच्छा, अब यहाँ पर अप्लाई अपडेट पे दोबारा टैप कीजिएगा एंड अप्लाई फ्रॉम ADB पे टैप कीजिएगा। सेट बूट कर गया है साइड लोड मोड में। केबल दोबारा कनेक्ट करें मोबाइल फ़ोन से और केबल का अगला, अगला हिस्सा कंप्यूटर से कनेक्ट होना ज़रूरी है। कमांड विंडो की जानिब आइएगा क्योंकि सेट को हमने डिस्कनेक्ट किया, दोबारा कनेक्ट किया, लिहाजा we will check once again the set is properly connected with command window. Type the command that is ADB space devices and press enter. Yes, the set is got, uh, booted and into side load mode and connected properly with the computer. अब टाइप कीजिएगा Google application install करने के लिए, टाइप करें ADB space side load space G A P P S dot Z I P and press enter. The Google application file will start transferring to mobile phone and will also be installing at same time. Finally, finally, the Google applications flashing of Google application got completed and, uh, installation completed. You can see on the screen. अब आप टैप करके बैक कीजिएगा और, uh, यहाँ पर आके रीबूट सिस्टम पर टैप कर दीजिएगा कि, uh, केबल को डिस्कनेक्ट कर सकते हैं मोबाइल फ़ोन से। We are done from the computer. I will close the command window, switch off the computer and set up boot करेगा दोबारा से LineAge custom ROM, the official LineAge custom ROM, uh, ported for the Galaxy Note 3, N900V, N900T and the Canadian variant.
चलें जी, सेट बूट हो गया है LineAge कस्टम ROM जो कि ऑफिशियल पोर्टेड है वो Redmi sorry Galaxy Note 3 के लिए। अब मैं सेटिंग्स में जाके आपको एक नज़र अकाउंट सेक्शन दिखाता चलूँ। WiFi got connected, will go back and दोबारा चेक करते हैं। Tapping it on add account once again, checking info. Finally we got the screen of uh, signing in on the Google account on mobile phone. आप यहाँ पर आप Google account uh, sign in कर सकते हैं। जब आप sign in कर लेंगे तो आप simply go to menu and tap the Play Store. आप आसानी से डाउनलोड करके इंस्टॉल कर सकते हैं Galaxy Note 3 पे। तो Galaxy Note 3 Verizon is got updated from Android version 5 to Android version 11. Hopefully you got helped by this video. Do not forget to like the video. We'll see you once again in my next video. Until then, goodbye and take a good care of yourself.